प्यारे विद्यार्थियों, सशिर्यकाल, मैं प्रियंका महाजन, साइंस मिस्ट्रेस, गौर्मेंट गल, सीनियर सिकेंडरी स्कूल, लोहियां खाज जलंदर, आज तो हनु नोवी जमात्दा अध्याय नंबर एक, साध्ये आले दौले दे पदार्थ, मैटर इन आर करवान जा रहे हैं, उमीद कर दी हैं, सारे विद्यार्थि इस अध्याय नो त्यानल समझनगे, ते अपने विज्ञान विशेदी जानकारी वेच वादा करेंगे, बेटा साधा आज दा टॉपिक है, पदार्थ, मैटर, पदार्थ की हुन्दा है, कोई भी वस्तु जो था कर दी है, जिस्दा आयतन अते पुझ हुन्दा है, उसनो पदार्थ कहन दे हन, अनिधिंग विच ओक्यूपाइज स्पेस, हाज मास एंड वॉल्यूम इस कॉल्ड मैटर, उधारंदे तॉरते हवा, एर, पोजन, फूड, पथर, स्टॉंस, बद्दल, क्लाउड्स, तारे, स पशू, आनिमल्स, पोधे, प्लांट्स, ए सब पदार्थ मैटर दियां उधार ना हन, इस तो बाद पदार्थ दा पोतिक सरूप, फिजिकल नेचर ओफ मैटर, नमबर वान, पदार्थ कना तो मिलके पनेया हुन्दा है, दा मैटर इस मेट अप ऑफ पार्टिकल्स, बेटा जे कर तो हाटे कोल एक काच दा ग्लास है, ते ओ तो हाटे हाथ तों डिग गया, ता की होएगा, उस दे छोटे-छोटे टुकडे हो जानगे, ते इससे तरह बेटा, जेडा काच है, ओ एक पदार्थ है, ते जदों ओ डिग गया, तुट गया, ता उस दे छोटे-छोटे कन बन गे मतला वो अपने छोटे छोटे करना विच विभाजित हो गया इसनू तुसी क्रिया रही भी समझ सकते हो तुसी 100 मिली लीटर दा इक बिक कर लो उसनू पानी नाल लगपग अद्धा पार लो पानी दे पदर दे निशान ला देओ हून इस विच कुझ चीननी पाओ ते काच दी छाड़ नाल हिलाओ तुसी देखोगे के पानी दे पदर विच वादा नहीं होया अजेहा क्यों होया बेटा क्योंकि चीननी दे कन पानी दे कना विच मुझूद खाली धामा विच चले गए इस करके पानी दे पदर विच कोई वादा नहीं होया इस क्रियातों सान दो गलना पता चलिया, पहली ए, के हर एक पदार्थ कना तो बन्या होया है, दूजी गल ए, के पदार्थ दे कना विच खाली धामा मजूध हुन दिया हान, Now, second point is, पदार्थ दे कन बहुत छोटे हुन दे हान, the particles of matter are very small, इसनु भी तुसी क्रियाराही सिध कर सक दे हो, तुसी potassium permagnet दे 2 जा 3 क्रिस्टलानू 100 ml पाने विच कोलो, इस कोल विच्चों लग पग 10 ml कोल कड के उसनू 90 ml पाने विच मिला दे हो, इस तरहां 4 पांजवार करो हर वार पतला करनते कोल दा रंग हलका हो जावेगा, अजेहा कना दे विभाजित हो कारन होया, मतला potassium permagnet दे कान छोटे छोटे कना विच्च तुट गए, इस तरहां सिध हुन्दा है कि पदार्थ छोटे छोटे कना तों मिलके बनेया है Now next is पदार्थ दे कना दे मुखगुन, characteristics of particles of matter, जिस तरहां की असी हुने पड़े हा, पदार्थ दे कन बहुत छोटे हुन्दे हन, the particles of matter are very small Second point is पदार्थ दे कना विच्च खाली थामा हुन्दिया हन, the particles of matter have spaces between them Second point असी क्रिया नंबर वान जड़ी पहले किती सी, चीननी ते पानी वाली उस रही सिध किता ते जड़ा first point है, पदार्थ दे कन बहुत छोटे हुन्दे हन, यह असी potassium पर magnet वाली क्रिया रही सीध किता है Third point is, पदार्थ दे कन लगातार गती कर दे रहन दे हन, the particles of matter are constantly moving बेटा, उधारन दे तौरते, जे कर किसे कमरे दे, एक corner दे, एक हिस्से विच तुसी कोई अगरबती बाल दे हो, या तूफ बाल दे हो, ता उस दे खुश्बू पूरे कमरे विच फैल जान दी है अजिया क्यों हुन्दा है, क्योंकि अगरबती दा जेडा तुआ है, वो एक पदार्थ है, उस विच कन मुझूद हन, तुएं दे कन लगातार गती कर दे होई, पूरे कमरे विच फैल जान दे हन, इस करके अगरबती दी खुश्बू भी पूरे कमरे विच आन दी है इस तो सी धुणदा है, कि जेडा पदार्थ है, उस दे कन लगातार गती कर दे हन, तुएं इसनो इक खोर करिया रही विचिद कर सकते हो, तुएं एक पाने नाल पर रहा होया गलास लो, उस विच तुएं दो तेन बुंदा किसे भी रंग दी स्याहिदी पा दे हो, ते उस उसनों बिना ही लाहे थोड़ी देर लेई छट देओ, कुछ देर बाद तुसी देखोगे कि जड़ा पानी है, उस दा पूरा रंग जड़ा है, वो बदल चुक्या है, पूरा रंग स्याही दी बुन्दा दे रंग वर्गा हो गया है, अजिहा क्यों होया? अजिहा इस करके होया, क्योंकि स्याही देकान पानी विच गती कर गए, ते पूरे पाने विच फैल गए, इस तों सा आनू पता चलिया, के जड़े पदार्थ देकान हन, वो लगातार गती कर दे रहन दे हन, एक होर क्रिया तो आनू समझानी है, तुसी दो गिलास लो, एक ग गिलास नू गरम पानी नाल परो, ते दुझे गिलास विच तुसी ठंडा पानी पा दियो, फिर इस गिलास विच कॉपर सलफेट जा पुटाशम पर मैंगनेट दा एक क्रिस्टल पाओ, अते एक पासे रखन उपरंत इसनू हिलाओ ना, बेटा तुसी ज़दो प्रेखन कर ता देखोगे कि जिस गिलास विच गरम पानी पाया सी, उस दे क्रिस्टल दे कन बहुत तेजी नाल गती कर रहे हैं, पर जिस गिलास विच थंडा पानी पाया सी, उस गिलास विच क्रिस्टल दे कन थोड़ा कट तेजी नाल गती कर रहे हैं, गरम पानी विच कना दी जेड आह पता चलिया के तापमान वद्धनाल कना दी गती तेज हो जान्दी है इसलई असी कह सकते हां कि तापमान वद्धनाल कना दी गती ज उर्जा विच वादा हो जान्दा है बेटा पदार दे कन अपने आप ही एक दुझे नाल मिश्रित हो जान्दे हां मिल जान्दे हां जेहा कना दे खाली थामा विच समान दे कारण हुन्दा है दो वखरे पदार थां दे कना दा अपने आप मिलना विसरन जा प्रसरन डिफ्यूजन अखवॉन्दा है नव, फोर्थ पॉइंट इस पदार दे कन एक दुझे नू अकर्शित कर दे हान दा पार्टिकल्स ओफ मैटर अट्राक्ट इज अदर बेटा इसनू भी तुसी एक क्रिया रही सिद कार सकदे हो बेटा तुसी पानी दा नाल खोल के पानी दीतार नू अपने उंगली नाल कटन दी कोशिश करो की पानी दीतार कटी जावेगी? नहीं, तुसी पानी दीतार नू नहीं काट सकदे अजिया क्यों होया? बेटा, पानी एक पदार्थ है ते तुसी सब जान दे हो पदार्थ देकना विच एक बल काम करदा है ए बल कना नू इकठे रखदा है इस अकर्षन बाल दी समर्था हर एक पदार्थ विच वाकबाख हुन दी है ए तुसी अगले लैक्चर विच डिटेल विच पड़ोगे पर हून सानू पता चलिया के पदार्थ देकना विच अकर्षन बल लगदा है इस तो बाद असी थोड़े जई रिविजन करांगे जो भी असी अच टॉपिक पड़े आ उसनू धोरा आवांगे ते फेर तो हनू कार्दा थोड़े जया काम दमांगे बेटे असी सब्तों पहले पड़े आ पदार्थ वारे कोई विवस्तु जो तहां केर्दी है जिस्दा आयतन अते पुझूंदा है उसनू तुसी पड़ार्थ क्या दिन दे हो अनिधिंग विच ऑक्यूपाई स्पेस हाज मास एंड वॉल्यूम इस गॉल्ड मैटर उधारन दे तौरते हवा, एयर, पानी, वाटर, पोजन पड़ार्थ, फूड मैटरियल, पोधे, प्लांट्स, आधी ए सब जेड़े हन ए पड़ार्थ दिया उधारना हन अल आर एक्जैंपल्स ओफ मैटर बेटे, इस्तों बाद असी पड़ार्थ दे गुनावारे पड़िया सानू पता चलिया कि जेड़ा पड़ार्थ है, ओ छोटे-छोटे कना तो मिलके बनिया है एना कना विच खाली थामा मुझूद हन ए जेड़े कान हन एक दूजनू अकाशित कर दे हन ते एक अन लगातार गती कर दे रहन दे हन बेटा, हून तो हनू चाप्टर ता समझ आ गया हून तो आड़ेलेई काम है तुसी जेड़े में क्वेश्चन्स तो हनू दे रही हैं ओ चंगी तरह याद करने है ते कटो कट इस टॉपिक दी दोराई दो वारते जरूर करनी है तुसी क्वेश्चन नोट कर लो पहला ब्रशन है पदार्थ दे कना दियां की विशेशता माहन वाट आर्था क्रेक्टरिस्टिक्स ओफ पाजिकल्स ओफ मैटर सेकेंड ग्वेश्चन इस पदार्थ दी परिभाशा देऊ डिफाइन मैटर उमीद कर दी हां तो हाननो आजदा टॉपिक बहुत वदियात रिके नाल समझ आया होवेगा ते आंत्विच थैंक्यू तानवाद